नमस्कार। पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत BA फर्स्ट, BA, BSc और BCom 1st year के सभी छात्रों के लिए Foundation Course के अंतर्गत एक और नए सेशन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों पर दोस्तों आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। टॉपिक का नाम है paryavaran aur manav swasthya। तो आज के इस टॉपिक से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हो सकते हैं उन सब पर आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे, जो कि सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप सेशन के लास्ट तक बने रहेंगे और एक भी प्रश्न को नजरअंदाज नहीं करेंगे। हर एक क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। आगे बढ़े उससे पहले जो नए छात्र हैं उनको बताते हुए चलते हैं कि BA, BSc और BCom जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर तीनों ही ईयर का Foundation Course दोस्तों लगभग लगभग अब कंप्लीट होने वाला है। देखना चाहते हैं आप तो प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा BA के ऑलमोस्ट सभी विषय जितने भी, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस हो, इकोनॉमी हो, सोशोलॉजी हो, हिस्ट्री हो, लगभग सभी विषय आपको हमारी प्लेलिस्ट में अवेलेबल मिल जाएंगे। आप उनको आसानी से निःशुल्क रूप से लेक्चर देखने के साथ ही साथ में उसकी नोट्स भी आप उसी की डिस्क्रिप्शन में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। ये सिलेबस है, सिलेबस को देख लीजिएगा। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही टॉपिक वाइज टॉपिक ही दोस्तों हम इसमें आगे बढ़ रहे हैं। आज का जो टॉपिक होने जा रहा है ये थर्ड यूनिट से, से रिलेटेड होगा, ठीक है ना। तो अब हमारा बहुत ही जल्दी सेशन कंप्लीट होने वाला है, एक या दो लेक्चर मात्र और बचे हैं। इसके साथ ही आपकी ये पूरी सीरीज ही कंप्लीट हो जाएगी। वो जैसा कि आपसे मैंने प्रॉमिस किया था मैक्सिमम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आपको देने का, वो लगभग अब कंप्लीट होने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। पहला प्रश्न है कि मिक गैस का पूरा नाम क्या है। मिक गैस का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया है। मिक गैस का फुल फॉर्म है दोस्तों, ऑप्शन चार ऑप्शन दिए गए हैं। चार ऑप्शन में ऑप्शन ए है मिथाइल आइसोसाइनाइड या मीथेन आइसोसाइनाइड या मिथाइल साइनाइड या इनमें से कोई नहीं। तो याद होगा दोस्तों भोपाल गैस कांड आपको अच्छे से याद होगा, और उसके उत्तरदायी कौन सी गैस थी, मिथाइल, मिथाइल आइसोसाइनाइड थी, जिसे हम शॉर्ट में मिक गैस के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, कृषि में उपयोग आने वाले उर्वरकों से बच्चों के रक्त में घातक बीमारी हो जाती है। पूछा यह जा रहा है कि बच्चों के रक्त में कौन सी घातक बीमारी होती है कृषि में उपयोग होने वाले उर्वरकों के उर्वरकों में जो केमिकल डाला जाता है, जो रसायन डाला जाता है, उसके कारण। मिथे मोग्लोबिनेमा या viral रोग या फिर सिस्ट, सिस्टोटोम या इनमें से कोई नहीं। थोड़े से नाम जो है दोस्तों आपको नए लगेंगे, बिल्कुल नए लगेंगे, लेकिन एक्चुअल में जो है इसी प्रकार के प्रश्न आपसे एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं, जो पहले शायद कभी हमने पढ़े ना हो, कभी ऐसे नाम सुनने को ना मिले हो। लेकिन और यही तो चैलेंज होता है हमारे एग्जाम के लिए। और एग्जाम सेंटर में बहुत जल्दबाजी में होते हैं और कहते भी है ना कि अगर 20 क्वेश्चन भी अगर आपको देखने को मिलते हैं एग्जाम सामान्य सब्जेक्ट में बात कर रहा हूं मैं, अगर फाउंडेशन में बात करें तो फाउंडेशन में आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 50 क्वेश्चनों में से 10 क्वेश्चन ऐसे होते हैं देखने को मिलते ही मिलते हैं जो ना प्रश्न कभी आपने पढ़ा है और ना कभी उनके ऑप्शन आपने कभी ना पढ़े होंगे ना देखे होंगे, तो उनको हम एक टफ वाली कैटेगरी में रख देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो प्रश्न हम चाहें तो भी नहीं पढ़ सकते, उससे पहले एग्जैक्टली पढ़ सकते हैं। इसी प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं जो कि डिफिकल्ट हमको लगते हैं। क्यों? क्योंकि हमने उनको नहीं पढ़ा होता है इसलिए। तो अब करना क्या है, आपको सिर्फ इनको सभी क्वेश्चनों को पूरे ध्यानपूर्वक पढ़ना है और डिस्क्रिप्शन में जाकर के इसकी नोट्स डाउनलोड करके और संभाल के रखना है ताकि एग्जाम के एक दिन पहले आप उसका अच्छे से रिवीजन लगा पाए। ठीक है, तो बच्चों में, बच्चों के ब्लड में, रक्त में कौन सा, कौन सी बीमारी, कौन सा रोग होता है? तो याद रहे दोस्तों ऑप्शन ए को आप टिक लगाएंगे, मिथेमोग्लोबिनेमा। क्या नाम है इसका? मिथेमोग्लोबिनेमा, जो कि एक रक्त संबंधी एक रोग होता है जो बच्चों के रक्त में पाया जाता है। किस कारण से? कृषि में जिन उर्वरकों को हम प्रयोग में लेते हैं, जिस खाद को हम प्रयोग में लेते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार के रसायन मिलाए जाते हैं, उनके कारण ही जो है बच्चों के ब्लड में इस प्रकार का रोग हो जाता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन है, वायु, प्रमुख वायु प्रदूषक है carbon monoxide, sulphur dioxide, lead या फिर उपरोक्त सभी। तो आप सभी भली भांति जानते हैं वायु को प्रदूषित करने वाली जो गैसें हैं, गैसों में तीनों ही समाहित है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और लेड। इसलिए राइट ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। ठीक है ना। अगला प्रश्न लेते हैं, टिटनस रोग किससे उत्पन्न होता है? टिटनस रोग किससे उत्पन्न होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चेसिनाई से, टिटनेस से, या टिटनेस बेसिनाई से, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रहे दोस्तों, टिटनेस जो रोग होता है वो टिटनेस बेसिनाई से होता है, टिटनेस बेसिनाई से। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, ध्वनि स्तर का मापन किसमें होता है? ध्वनि स्तर का मापन या सिंपल शब्दों में कहें तो ध्वनि को हम किसमें मापते हैं? डेसिबल में, या प्रति सेकंड से, या सेंटीमीटर से, या फिर हर्ट्ज से? तो आप सभी भली बातें जानते हैं, कल वाले सेशन में भी हमने इसको डिस्कस किया था, ठीक है ना, डेसिबल से। क्लियर है? तो हम ध्वनि को किससे मापेंगे? डेसिबल से मापते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, मानव कानों के लिए कितनी ध्वनि सहनीय होती है? मतलब मानव कितनी ध्वनि को सहन कर सकता है, मतलब एक सामान्य सी आवाज कितनी होनी चाहिए जिसे मानव सुनकर के इरिटेट ना हो, या मानव के सुनने के लिए सामान्य सी ध्वनि हो। 60 से 50 डेसिबल, या फिर 40 से 50 डेसिबल, या 60 से 70 डेसिबल, या फिर 90 से 100 डेसिबल। तो इसके मामले में कल वाले सेशन में हमने थोड़े विस्तार से भी चर्चा की थी, मैंने पूरे उदाहरण लेकर के आपको समझाने का प्रयास भी किया था, है ना। 80 डेसिबल तक की हमने कहानी को कहा, कहा था कि 80 डेसिबल से अगर ज्यादा डेसिबल हो जाती है, अब ध्वनि अगर 80 डेसिबल से ऊपर निकल जाती है तो वो मानव के लिए खतरा उत्पन्न कर सकती है। और अगर सामान्य ध्वनि की अगर हम बात करें तो वो 40 से 50 डेसिबल ही जो है एक सामान्य ध्वनि होती है, जिस ध्वनि में आप अभी मुझसे लेक्चर ले रहे हैं।
क्लियर है? चलिए तो अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सात है, रेडियोधर्मी प्रदूषण। रेडियोधर्मी जो प्रदूषण होता है वो किसके द्वारा होता है? रेडियोधर्मी प्रदूषण, रेडियोधर्मी प्रदूषण से संबंधित कल वाले सेशन में बहुत विस्तार से हमने चर्चा की थी। चेरनोबिल की जो परमाणु दुर्घटना थी उसको उदाहरण लेते हुए हमने पूरे विस्तार से उस पर डिस्कस किया था। संभवतः आपने कल वाला सेशन देखा होगा, है ना। तो इसमें पूछा गया कि रेडियोधर्मी जो प्रदूषण होता है किसके कारण होता है? रुधिर कणिकाओं की कमी, माफ कीजिएगा, रेडियोधर्मी जो प्रदूषण होता है उससे क्या प्रभाव होते हैं? क्या उससे लाल रक्त कणिकाएं कम हो जाती है शरीर में, या ल्यूकीमिया की प्रॉब्लम आती है, या अनुवांशिक तत्वों का विनाश हो जाता है? ल्यूकीमिया जो है दोस्तों ये ब्लड कैंसर है। क्या है? Blood cancer. वो कल वाला सेशन आपने देखा होगा ना, तो इसका राइट ऑप्शन अब तक आप लगा चुके होंगे, ऑप्शन दा। हीमोग्लोबिन की कमी होने से जो लाल रक्त कणिकाएं होती है मानव शरीर में, उनकी भारी कमी होने लगती है, जिस कारण से ल्यूकीमिया नाम का रक्त रक्त कैंसर भी उसमें हो जाता है। साथ ही साथ में जो अनुवांशिक तत्व है वो पूरी तरह से समाप्त होने लगते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा हमारा इस इस केस में, ऑप्शन दा हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, प्रमुख मृदा प्रदूषक नहीं है। मृदा को प्रदूषित करने वाला कौन नहीं है? आर्सेनिक, कैडमियम, सीसा या फिर ओजोन। तो याद रहे जो ओजोन दिख रही है ना, ये ओजोन गैस, ये वायु प्रदूषण से संबंधित है, वायु से संबंधित है। बाकी आर्सेनिक, कैडमियम और सीसा ये तीनों ही मिट्टी को दूषित करने वाले, मिट्टी को दूषित करने वाले तत्व है, इसलिए सही आंसर हमारा ऑप्शन दा होगा। अगला प्रश्न लेते हैं, अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में तीव्र वृद्धि हो रही है, इसके पीछे कारण क्या है? जल प्रदूषण है, रेडियोधर्मी प्रदूषण है, वायु प्रदूषण है या फिर ध्वनि प्रदूषण है? कल वाले लेक्चर में भी आपने देखा था, रिपीट हुआ है क्वेश्चन, है ना। ध्वनि प्रदूषण ही अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों का प्रमुख कारण है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चेरनोबिल दुर्घटना, चेरनोबिल नहीं है, चेरनोबिल है, चेरनोबिल, ठीक है ना। चेरनोबिल दुर्घटना जो कि यूक्रेन का एक छोटा सा शहर है चेरनोबिल के नाम से, जो कि आज वहां मानव नहीं जा सकते। जो ये क्षेत्र था जहां दुर्घटना घटित हुई थी उसके 30 किलोमीटर के एरिया में आज मानवों के लिए उसको प्रतिबंधित किया गया अगले 20 साल, बीस हजार सालों के लिए। याद रखिएगा, इतना भयानक दुर्घटना थी वो। कल वाला सेशन देखोगे ना तो आपको उसके विस्तार का पता चलेगा आप लोगों को, ठीक है। तो इस दुर्घटना के व्यापक जनहानि का कारण क्या था? मतलब ये जो जनहानि हुई थी इसमें जो लोग मरे थे, क्या कारण था उसका? गैस रिसाव का कारण था, या रेडियोधर्मी प्रदूषण कारण था, मृदा प्रदूषण था, या बाढ़ आना था? तो आप सभी जानते हैं परमाणु दुर्घटना थी ये, और परमाणु दुर्घटना परमाणु संयंत्र के फट जाने के कारण जो है उससे कई गुना मात्रा में, कई है ना भयानक मात्रा में बोल सकते हो आप लोग, रेडियोधर्मी जो प्रदूषण थे या तत्व थे वो रिलीज हुए थे, जिसके कारण पूरा उस समय का जो वातावरण था, मतलब कि उस क्षेत्र के लगभग 30 किलोमीटर के आसपास के क्षेत्र को, पूरे क्षेत्र को दूषित उसने कर दिया था। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर भी सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 11 लेते हैं, प्रदूषित जल के प्रयोग से कौन सा रोग होता है? प्रदूषित जल के प्रयोग से, गंदा पानी पीने से कौन से रोग से ग्रसित होता है मनुष्य? अस्थमा से, मलेरिया से, आंत्रशोथ से या फिर अंधापन से। तो कल वाले सेशन में भी जो है इस के बारे में हमने डिस्कस किया था। आंत्रशोथ से जो है दोस्तों, आंत्रशोथ से ग्रसित हो जाता है व्यक्ति दूषित जल पीने से। ऑप्शन सा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रदूषित जल से नहाने धोने से कौन सा रोग होता है? तो पीने से तो आपका आंत्रशोथ हो गया, नहाने धोने से कौन सा रोग होता है? viral रोग होता है, सिस्टोटोम होता है, है ना, या फिर दोनों होते हैं, या मलेरिया होता है। ऑप्शन इसका सा सही हो जाएगा। viral रोग और सिस्टोटोम दोनों ही रोग गंदे पानी से नहाने से हो सकते हैं। ऑप्शन सा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, पेयजल में उपस्थित विषाणु, पीने योग्य पानी में जो विषैले या कहें कि जो विषाणु होते हैं, कौन सा रोग उत्पन्न नहीं करते हैं? प्रश्न पर ध्यान देना, नहीं करते हैं, है ना, कौन सा रोग उत्पन्न नहीं करते हैं? तो ये जो चार ऑप्शन आप देख रहे हैं, इनमें से तीन रोग ऐसे हैं जो पीने योग्य पानी में जो विषाणु होते हैं उनके कारण होते हैं, उनके कारण ये रोग होते हैं। एक रोग ऐसा है जो इसके कारण नहीं होता है, पानी के कारण नहीं होता है। कौन सा? पोलियो, यकृत शोथ, पीलिया या फिर हैजा। तो ध्यान रहे दोस्तों, ये हैजा जो बीमारी है यह पे योग्य पानी या कहें कि पेयजल के कारण नहीं होता है। बाकी ये तीनों जो बीमारियां आप देख रहे हैं, पोलियो, यकृत शोथ और पीलिया, ये तीनों ही जो है गंदे पानी पीने से या फिर कहें कि पानी में उपलब्ध विषाणुओं के कारण होते हैं। क्लियर है? अगला प्रश्न है, पीएएन गैस, पीएएन गैस जो है ये मानव शरीर के कौन से अंग को प्रभावित करते हैं, है ना? ऑप्शन आंखें, आंखों को, आहार नली को, गुर्दे को, या फिर आ और बा दोनों को, मतलब आंखें और आहार नली को। तो ध्यान रहे पीएएन जो गैस है दोस्तों, ये नाइट्रोजन गैस और सूर्य की किरणों के साथ में संक्रिया करके और जो है एक प्रदूषण जो है रिलीज करता है, प्रदूषण भरे तत्व रिलीज करते हैं, जिसके कारण मानव की आंखें खराब हो जाती है। क्या होता है? मानव की आंखें खराब हो जाती है। इसलिए जो पीएएन गैस है ये सीधे तौर पर मानव शरीर में आंखों को जो है प्रभावित करती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह है, भोपाल गैस कांड कब हुआ था? आप सभी को संभवतः पता होगा, दिसंबर 1984 में हुआ था, दिसंबर 1984 में, अच्छे से याद आपको होगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, सीसा मानव को क्या हानिकारक प्रभाव पहुंचाता है? तो सीसा जो है मानव को क्या प्रभाव, मानव पर क्या प्रभाव डालता है, क्या प्रभाव है ना, हानिकारक, कौन सा हानिकारक प्रभाव पहुंचाता है? बुद्धि में कमी करता है, रक्त को अशुद्ध कर देता है, या दोनों, या कोई नहीं। तो याद रहे दोस्तों इसका आंसर भी ऑप्शन सा सही हो जाएगा। मानसिक तौर पर है ना, मानसिक, जब देखिए बुद्धि आ, क्यों डिस्टर्ब होती है, माइंड क्यों डिस्टर्ब होता है इस चीज के कारण, क्योंकि ये जो ब्लड होता है ना उसको दूषित कर देता है, और जब ब्लड दूषित होता है तो वो सही मात्रा में मस्तिष्क तक वो पहुंच नहीं पाता, जिस कारण से मस्तिष्क सुस्त पड़ने लगता है। और बुद्ध क्या रीजन क्या होता है, बुद्धि में कमी, ठीक है ना। तो आ और बा इसके दोनों ही आंसर करेक्ट हो जाएंगे, दोनों ही सही है। तो शीशा जो है मानव की बुद्धि और रक्त दोनों के लिए ही हानिकारक है या हानिकारक प्रभाव छोड़ता है, इसलिए सही आंसर आपका सा हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पेयजल में क्लोराइड की अधिक मात्रा मानव को क्या हानि पहुंचाती है? अगर पीने योग्य पानी में क्लोराइड की मात्रा ज्यादा होगी, क्लोराइड की मात्रा ज्यादा होगी तो मानव को क्या नुकसान होगा, क्या हानि होगी? क्या मानव के दांतों को नुकसान होगा, क्या हड्डियों को नुकसान होगा, जोड़ों को दर्द होगा, या उपरोक्त सभी होगा? तो याद रहे दोस्तों इसका राइट ऑप्शन भी ऑप्शन दा हो जाएगा। पानी, पीने योग्य पानी में अगर क्लोराइड की मात्रा ज्यादा है तो दांत, हड्डी और जो जाइंट जो होते हैं मानव के, उन सभी को जो है इससे हानि पहुंचेगी। अगला प्रश्न लेते हैं, लव केनाल, लव केनाल जो कि एक संयुक्त राज्य अमेरिका के लव केनाल है जिसका नाम लव केनाल के नाम से प्रसिद्ध है। तो इसको लेकर के एक प्रकरण चला, प्रकरण चला था, है ना, कोर्ट में केस चला था। तो ये किस प्रदूषण से संबंधित है ये पूछा जा रहा है कि लव केनाल प्रकरण जो है, जो केस है, ये किस प्रदूषण से संबंधित है और ये काफी प्रसिद्ध प्रकरण है, याद रखिएगा। ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है, मृदा प्रदूषण से संबंधित है, जल प्रदूषण से संबंधित है या वायु प्रदूषण से संबंधित है। तो ध्यान रहे लव केनाल प्रकरण जो है दोस्तों ये मृदा प्रदूषण से संबंधित है और मेरे ख्याल से इसको आपको गूगल पर जाकर के विस्तार से पढ़ने की आवश्यकता है, एक बार पढ़ पढ़िएगा जरूर। ऐसी जानकारी हमारे पास होना भी चाहिए, है ना। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जानकारी है, थोड़ा बहुत सामान्य सी बात, सामान्य सी जानकारी की मैं बात कर रहा हूं, सामान्य स्तर पर इसकी जानकारी होना जरूरी है। ऐसे कुछ फैक्टर होते हैं जिनके के बारे में आपको थोड़ा विस्तार से पता होना जरूरी है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है और आखिरी प्रश्न है, कौन सा प्रदूषण उच्च रक्तचाप के कारण है? उच्च रक्तचाप मतलब कि blood pressure, high blood pressure का कौन सा प्रदूषण कारण है, मतलब किस प्रकार के प्रदूषण से मानव में उच्च रक्तचाप हो जाता है या ब्लड प्रेशर जो है हाई हो जाता है। ऑप्शन ए ध्वनि के कारण, मृदा के प्रदूषण के कारण, जल प्रदूषण के कारण या वायु प्रदूषण के कारण। तो ध्यान रहे हाई ब्लड प्रेशर किस प्रदूषण से होता है, तो ध्वनि प्रदूषण से होता है। मतलब कि आ, बीपी के मरीजों को जो ध्वनि या कहें कि शोर शराबे वाले स्थान होते हैं ना, उनसे बचकर रहना चाहिए। इससे उनका रक्तचाप या कहें कि ब्लड प्रेशर सामान्य बना रहता है। ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज के सेशन में आज के इस टॉपिक से संबंधित पर्यावरण और मानव स्वास्थ्य से संबंधित मात्र ये 19 प्रश्न है। मैं कचरा नहीं दे रहा हूं आपको, इसीलिए सिलेक्टेड प्रश्न और कम से कम लाने का प्रयास करता हूं ताकि आप लोग जो है उलझे नहीं और आपके मस्तिष्क में एकदम क्लियरिटी बनी रहे, ट्रांसपेरेंसी बनी रहे कि आपको कितने क्वेश्चन टोटल लगाने हैं, कितने प्रश्नों का और किस किस प्रश्न का आपको जो है रिविजन लगाना है, ताकि एग्जाम के टाइम पे आप एक अच्छा परफॉर्म कर पाए। तो अगले सीरीज में दोस्तों फिर से हम अगली सीरीज लेकर आएंगे लेक्चर नंबर सात के रूप में, जिसमें एक और नए टॉपिक पर बात करेंगे। इसके नेक्स्ट अगले टॉपिक पर बात करेंगे पर्यावरण संरक्षण कानून, और पर्यावरण संरक्षण कानून से संबंधित ही जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हो सकते हैं उन पर हम अगले सेशन में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आज बस यहीं तक, और नए स्टूडेंट जो भी है वो फिर से मैं उनको लिए रिपीट कर दूं, डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी गई है, जिसे ज्वाइन करके आप अपनी स्टडी को बेहतर कर सकते हैं। डे टू डे आप हमारे लेक्चरों को अटेंड कर सकते हैं, सभी नोट्स और सभी लेक्चरों के लिंक आप उसी ग्रुप में प्राप्त कर सकते हैं। इस सब के लिए आपको कोई चार्ज देने की आवश्यकता नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट उसे ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे अगले सेशन में दोस्तों, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.